So hello friends, welcome back to the another new video So सबसे पहले तो आज की हमारी इस वीडियो पे मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ कि मार्केट में जो new एक Android 11 फोन आने वाला है जो की Jio Phone 3 यानि की 4G, 5G फोन ये मार्केट में आने वाला है इसका specification क्या होने वाला है इसका launch date क्या होने वाला है इसका यानि Jio Phone 3 का कितना total rupees कितना price होने वाला है So आज की इस वीडियो पे मैं आप सभी लोगों को बता देने वाला हूँ वीडियो स्टार्ट होने से पहले इस वीडियो को अगर आप end तक देखोगे तो फायदों में रहोगे and आपको सारा detail में आज की इस वीडियो पे मैं आप सभी को बता दूगा So चलिए गए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं इसका total कितना GB RAM होने वाला है सबसे पहले ये world में सबसे कम दाम में Android Mobile भारत में ही मिल रहा है और ये जो company है Realize Your Company अगर मैं आपको इसका RAM के बार में बता दूग तो इसका RAM है 2GB RAM यानि की 2GB RAM तो release date कब होने वाला है इसका release date है 10th September 2021 को इस दिन में मार्केट में जियो फोन का booking शुरू हो जाएगा and इस फोन को आप दिवाली महने में यानि की November अक्टूबर से लेकर नौउंबर के बीच में यह फोन आपको मार्केट में देखने को मिलेगा जो फोन है इसका MRP यानि इसका कितना rate होने वाला है तो rate है जो गाईज 2500 से शुरू हो करके 4000 के बीच में आपको यह फोन देखने को मिलेगा जो के जोफोन 3 है एंड जोफोन 3 प्रो है तो इन दोनों का प्राइज अलग-अलग है इसका साइज कितना होने वाला है इसका 5.5 इंच का ठीक है इसका बैटरी के इतना होने वाला है बैटरी गाईज मैं आपको बता दू तो इसका बैटरी है 2500 mh का यानि की 2500 mh बैटरी होने वाला है एंड गैज मैं आपको बता दू बहुत सारे लोग कॉमेंट कर रहे थे सुभम भाई आप बदाए इस जीओफोन 3 में होट्सपोट एंड जीपेस का फीचर्स होगा की नहीं होगा 90% हो सकता है 10% नहीं हो सकता है अभी तक कोई प्रूप मेरे को नहीं मिला है सटिक तुमें नहीं बता सकता है हाँ आगे आपको पता चल जागा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजगा तब आपको आगे भी पता चल जागा जैसे वीडियो अपलोड करूँगा बैल ऐकन को प्रेस करेंगा सीधा सीधा आपको notification अपका notification मिल जाएगा एंद गैज है इसका last में बता दू तो इसका जो back camera है camera back camera 13 Megapixel का होने वाला है and इसका जो front camera है front camera का megapixel 8 Megapixel का होने वालाई यह 2500 से लेकर के 4200 का जो बीच में phone आ रहा है इंडिया में नमबर वान सबसे कम दामकर यह एक तरीका का गैज मैं मान सकता हूं कि आज तक कभी भी एक Android मुबाइल इस तरीका के कम प्राइज में नहीं आया है काफी अच्छा फोन होने वाला है यह जो फोन है मैं बहुत जल्द अपने यूट्यूब चैनल पर कर दूँगा अभी कुछ नहीं बताऊंगा आगे चल के आपका इंफोर्मेशन मिल जागा कैसे आप पाटिसिपेट कर सकते हैं आपको सारा चीज के बारे में आगे बन बता सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के सब्सक्राइब के लिए जाहिन वन दिमात रहां